दोस्तों कोरोना से हुए लॉकडाउन में एक बात तो साफ हो गई है कि बिजनस को अगर आगे बढ़ाना है तो आप पुराने तरीकों से नहीं चल सकते आपको कुछ नए कदम उठाने होंगे और उसमें से एक कदम है अपने दुकान के सामानों की ओनलाइन डिलिवरी तो आ माकेट में पहले से ही है पर सच ये है कि अभी भी ग्राहक अपने पुराने दुकानदारों से ही खरीदना चाहते हैं इसका कारण उनके पुराने अच्छे संबंद भी है और साथ में कई ग्राहक उधार पर सामान लेते हैं जो ओनलाइन सामान बेशने वाली कमपनियां पाएंगे अब आते हैं कि इसको करना कैसे है वैसे तो हम जल्द ही इस काम के लिए एक बेहतरीन आप आपको बताएंगे लेकिन अगर आप चाहें तो इसे केवल वाटसैप के माध्यम से शुरू कर सकते हैं ऑनलाइन डिलिवरी करने के लिए आपको तीन चीजों की जरूर उनकी रेट भी साथ में लिख सकते हैं फिर अपने ग्रहकों के साथ वाटसैप पर सामानों के लिस्ट शेर करें और अपने ग्रहकों को वाटसैप के माध्यम से ही बताएं कि आप इन में से कोई भी सामान वाटसैप पर ही ओर्डर कर सकते हैं साथ ही उस मैसेज में अपनी दुकान की डीटेल्स और नमबर भी डालें, तांकि आपके ग्राहक उनके साथियों को भी ये फॉरवर्ड कर सकें. वाटसेप पर ही उनसे लोकेशन मंगवा लें, अब एक डायरी या कम्प्यूटर में आप और नोट करना शुरू कर दें, इसके लिए आप चार कॉलम बना लें, पहला यहां और का टाइम लिखें, दूसरा यहां ग्राहक का नाम और मुबाइल नमबर लिखें, तीसरा यहां पेमेंट का स्टेटस लिखें, नाकत मिला है, तो डिलिवरी पर्सन से कलेक्ट करें, और अगर उधार है, तो ओके क्रेडिट एप में उसे लिख लें, तांकि ग्राहक को भी उसकी सूचना SMS से मिल जाए, अब जैसे जैसे ओर्डर आते जाए, एरिया के हिसाब से अपनी ड और डिलिवरी करवाते जाएं, और ये शीट भड़ते जाएं, डेली आपको एंड में पता चल जाएगा कि कितने ओर्डर हुए हैं और कितनी बिकरी, वैसे तो ये प्रोसेस बहुत ही आसान है और कारगर भी, लेकिन हो सकता है, आपको शुरुवात में थोड़ा अलग पर आप बस इस पे लगे रहें, और कुछ ही दिनों में आप देखेंगे ही आपका बिजनस एक नई रफ्तार से आगे बढ़ने लगेगा, तो इसी तरह के बिजनस टिप्स देखते रहने के लिए आप हमारा चैनल ओकी क्रेडिट सब्सक्राइब करिए और बिल आइकॉन तबा कर सबसे पहले नोटिफिकेशन पाइए, अगले वीडियो तक आप बने रही है हमारे साथ।